हाय ऑल, मैं हूं Dr. Shahana खान। स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे चैनल पर। आज मैं आपको एक ऐसी जड़ी बूटी से नुस्खा बताऊंगी जो आपकी हर यौन समस्या को आसानी से दूर करने में आपकी मदद करेगा। इसके अलावा इस खास जड़ी बूटी के सेवन से आपके शरीर और सेक्स लाइफ को क्या-क्या फ़ायदे मिलते हैं, जानेंगे आज की वीडियो में। इस आसान और असरदार नुस्खे को बताने से पहले आपको याद दिलाना चाहूँगी कि जो नंबर्स आपके स्क्रीन पर शो हो रहे हैं, उन नंबर्स पे आप कॉल और व्हाट्सएप के ज़रिए अपनी सेक्स समस्याओं को हमारे कंसल्टेंट और एडवाइजर्स से बात करके मुफ्त कंसल्टेंसी का लाभ उठा सकते हैं। यही नहीं, आपको एक स्पेशल लिंक प्रोवाइड किया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उस वेबसाइट पे विजिट करके अपनी काफ़ी सारी सेक्स समस्याओं के समाधान पा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आप अपनी सभी सेक्स समस्याओं के अलावा शारीरिक दुर्बलताओं को आसानी से और बड़े सरल तरीके से कम खर्चे में क्योर कर सकते हैं। आपको कहीं किसी भी हॉस्पिटल्स या क्लिनिक्स के चक्कर लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो इस जड़ी बूटी का नाम है शतावरी, यानी कि सतावर। शतावरी जो है बहुत ही असरदार जड़ी बूटी है और ये जड़ी बूटियों की रानी मानी जाती है। ये जड़ी बूटी स्वाद में थोड़ी सी कड़वी और थोड़ी सी मीठी होती है। ये बूटी न सिर्फ मेल्स के लिए बल्कि ये महिलाओं के लिए भी बहुत सच्ची साथी मानी जाती है। महिलाएं इस जड़ी बूटी के सेवन से अपनी उम्र के हर पड़ाव में अपने यौन अंगों की देखभाल और यूट्रस को पोषण देने के साथ-साथ महिला अपनी बांझपन की समस्या को दूर कर सकती हैं इस जड़ी बूटी के सेवन से। इसके अलावा ये जड़ी बूटी मिसकैरेजेस के खतरे को भी रोकने में मदद करती है। कई महिलाएं ऐसी हैं जिन्हें मां बनने के बाद स्तनों में दूध ना बनने की शिकायत रहती है, तो ऐसी महिलाएं शतावरी का चूर्ण, अ, केवल आप 5 से 10 ग्राम ले सकती हैं और इसे दूध में मिलाकर आप इसका सेवन करें। ऐसा करने से उनके स्तनों में दूध बनेगा। और तो और शतावरी महिला और पुरुष दोनों के शरीर से जुड़े दूसरे यौन और शारीरिक विकारों को भी दूर करने में ये मदद करती है। ये जड़ी बूटी तनाव को कम करने और दिमाग को शांत रखने में भी मदद करती है। पुरुषों की अगर बात करें तो पुरुष शतावरी के सेवन करके स्वप्न दोष की समस्या से निजात पा सकते हैं और तो और अपनी मर्दाना ताकत और सेक्स स्टेमिना को भी बढ़ा सकते हैं इस जड़ी बूटी के सेवन से। इसके अलावा शतावरी के सेवन करके पुरुष शीघ्र पतन की समस्या और वीर्य में शुक्राणुओं की संख्या को भी इंक्रीज कर सकते हैं। तो देखा आपने कि शतावरी किस तरह से महिला और पुरुष दोनों के लिए कितनी फ़ायदेमंद है। तो अब बारी आती है नुस्खे की। तो इस नुस्खे के लिए आपने क्या-क्या सामग्री लेनी है मैं आपको दिखा देती हूँ। आप शतावरी का चूर्ण ले लीजिए 5 ग्राम यानी कि आधा छोटा चम्मच, मिश्री 1 चम्मच, हरी इलायची दो ले लीजिए आप। अब आपने शतावरी के चूरन को, मिश्री को और छोटी इलायची को एक साथ खरल कर लेना है, जो क्वांटिटी मैंने बताई है उसके हिसाब से। उसके बाद जब आप अच्छी तरह से पाउडर बना लेंगे, महीन पाउडर बना लेंगे इन तीनों के मिश्रण का, तब आपने गुनगुना दूध लेना है। आप गर्म दूध ले सकते हैं और इन तीनों के जो मिश्रण आपने तैयार किया है उसको आप दूध में अच्छी तरह से मिलाकर घोल लेंगे और इस तरह से आपका ये जो नुस्खा है ये बन के तैयार हो जाएगा। और इस नुस्खे को आपने सुबह खाली पेट सेवन करना है। अगर आपको खाली पेट सेवन करना सूट नहीं करता है तो आप इसे खाना खाने के बाद भी इसका सेवन कर सकते हैं। आप चाहे लंच के बाद करिए, आप चाहे डिनर के बाद भी इस नुस्खे का सेवन कर सकते हैं। और ये जो नुस्खा है ये पूरा एक महीना आपने ट्राई करना है। आपको इससे काफ़ी फ़र्क नज़र आएंगे। जैसे आपके वीर्य में गाढ़ापन आएगा, यानी स्पर्म की क्वालिटी बेहतर होगी। इसके अलावा शीघ्र पतन की समस्या से आपको राहत मिलेगी और आपकी शारीरिक और यौन दुर्बलता से आपको काफ़ी आराम मिलेगा और आपकी इम्यून पावर भी मजबूत होगी। तो आशा करती हूँ आपको हमारी आज की वीडियो से ज़रूर मदद मिलेगी और इसी उम्मीद के साथ मैं फिर से हाजिर होंगी एक और नए नुस्खे और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए और दिए गए नंबर्स पे कॉल और व्हाट्सएप करके अपनी सेक्स समस्याओं को शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching our video. Please like और शेयर भी ज़रूर करें ताकि सभी को हमारे चैनल के माध्यम से फ़ायदा हो। Thank you, take care.